नमस्कार, आप देख रहे हैं ABNN NEWS. मैं हूं आपके साथ में मनीषा झा। AIMIA के नेता asaduddin owaisi ने आधार को वोटर आईडी से जोड़ने की सरकार की योजना का विरोध करते हुए इस संबंध में लोकसभा में नोटिस देते हुए इसे प्राइवेसी के मूलभूत अधिकारों का उल्लंघन बताया है। उन्होंने लोकसभा सचिवालय को भेजे अपने नोटिस में कहा कि यह सदन व्यक्ति के मूलभूत अधिकारों में हस्तक्षेप नहीं कर सकती। इस बिल में आधार को आवश्यक कर दिया गया है, जबकि सुप्रीम कोर्ट ने इसे केवल कल्याणकारी योजनाओं तक सीमित रखा है। ओवैसी ने अपने नोटिस में Puttaswamy versus Union of India के केस का भी हवाला दिया। उन्होंने चिट्ठी में लिखा कि किसी भी व्यक्ति की सुरक्षा और प्राइवेसी को इस प्रक्रिया से नुकसान पहुंच सकता है। आपको बता दें कि केंद्रीय कैबिनेट ने चुनाव संबंधित विधेयक को मंजूरी दे दी है। इस विधेयक में आधार को वोटर आईडी से लिंक करने की योजना है। सूत्रों के मुताबिक आधार कार्ड को वोटर आईडी से जोड़ने का फैसला स्वैच्छिक होगा। दरअसल सरकार ने चुनाव आयोग की सिफारिश के आधार पर ही ये फैसला किया है। आयोग का मत है कि आधार को वोटर आईडी से जोड़ने से चुनावों में धांधली रोकी जा सकेगी। इसके साथ ही चुनाव आयोग की मांग है कि नए वोटर आईडी के अप्लाई करने वाले व्यक्ति के लिए आधार की जानकारी अनिवार्य कर देना चाहिए। आयोग का मत है कि आधार और वोटर आईडी एक दूसरे से लिंक होने पर काफी परेशानियां अपने आप खत्म हो जाएंगी। दरअसल सबसे बड़ी समस्या ये है कि वर्तमान वोटर लिस्ट में कई नाम बार-बार आ जाते हैं। प्रस्तावित बिल देश के युवाओं को हर साल चार अलग-अलग तारीखों पर खुद को वोटर के तौर पर रजिस्टर करने की इजाजत भी देगा। यानी वोटर बनने के लिए अब साल में चार तारीखों को कट ऑफ माना जाएगा। अब तक हर साल पहली बार जनवरी या उससे पहले अठारह साल के होने वाले युवाओं को ही वोटर के तौर पर रजिस्टर किए जाने की इजाजत थी। तो फिलहाल के लिए इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी और अहम खबरों के लिए बने रहिए ABNN NEWS के साथ।